के सीडब्ल्यूसी सदस्य और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता Bhanwar Jitendra Singh ने राजस्थान विधानसभा चुनावों को लेकर खास बातचीत की। इस दौरान अलवर के मुद्दों और गहलोत सरकार के काम को लेकर बीजेपी के द्वारा जारी प्रत्याशियों की सूची पर अपनी बात रखी। दिल्ली न्यूज एडिटर अदिति नागर ने उनके साथ खास बातचीत की।
कांग्रेस के दिग्गज नेता Bhanwar Jitendra Singh हमारे साथ मौजूद हैं। मैं पूरा अलवर घूम के आई और पूरा तो कांग्रेस के कार्यकर्ता और नेता और लगभग आधा भाजपा सिर्फ यही कह रहा है कि यहाँ पर सियासत में अगर कोई पत्ता हिलता है तो वो Bhanwar Jitendra Singh जी के थ्रू हिलता है।
जी। <laughs> नहीं नहीं, देखिए पार्टी की एक प्रक्रिया होती है कि जो भी टिकट सिलेक्शन है, जो भी नीतियां बनती हैं वो पार्टी तय करती है और उसमें सिर्फ एक व्यक्ति नहीं, उसके अंदर बहुत सारे जो व्यक्ति हैं, बहुत सारे सीनियर लीडर्स हैं, नीचे की जो आवाज़ है उसी से हिलता है। यहाँ एक ज़रूर धारणा बनी हुई है लोगों की कि मैं सीडब्ल्यूसी मेंबर हूँ तो यहाँ जितेंद्र सिंह जो कहते हैं वही सही होता है, ऐसा नहीं है, एक प्रक्रिया होती है कांग्रेस पार्टी में।
इस बार पहली बार ऐसा है, समझ में आने लगता है कि चुनाव में जैसा पैटर्न है, एक बार कांग्रेस एक बार बीजेपी। पहली बार कांग्रेस भी पुरजोर तरीके से कोशिश कर रही है क्योंकि क्या सर्वे है और माहौल के लिहाज से, ये गारंटी स्कीम्स के लिहाज से। लेकिन सवाल ये है कि दिल्ली से निकलते हैं, अलवर पहले आता है। अलवर की सियासत हमेशा राष्ट्र मुद्दे रहे हैं, चाहे फिर वो तमाम तरीके की मॉब लिंचिंग की बात हो या किसी भी तरह के मुद्दे। खास तौर पर इस बार भारतीय जनता पार्टी ने अपने दिग्गजों को उतारा है। पहली लिस्ट आई उसमें कई सांसद उतारे जो एक अलवर से थे। इस पूरे घटनाक्रम को, अलवर को, उसकी महत्वता को और चुनाव में कैसे देखें?
ये बात सही है कि देखिए अलवर क्योंकि राष्ट्रीय राजधानी परियोजना क्षेत्र के अंदर आता है और अलवर ही एक तरह से राजस्थान का सिंह द्वार है, तो यहाँ दिल्ली के नज़दीक होने के नाते भौगोलिक स्थिति को देखते हुए अलवर एक हरदम एक प्रमुख भूमिका है पॉलिटिकल। मेरा मानना यह है कि अलवर के अंदर काफ़ी, क्योंकि हमारे यहाँ इन्फ्लुएंस भी है भौगोलिक स्थिति से, उत्तर प्रदेश भी लगता हुआ है, इलाका है, हरियाणा के पास भी है, तो यहाँ की एक तरह से पॉलिटिक्स बहुत हाई वोल्टेज पर चलती है। इसीलिए यहाँ जिस तरह के प्रत्याशी उतारे हैं भारतीय जनता पार्टी में, और मुझे तो इस बात की पीड़ा होती है, दुख भी होता है कि प्रत्याशी जो हमारे माननीय बाबा जी हैं, जो यहाँ से सांसद भी हैं, वो तिजारा से लड़ रहे हैं और जिस तरह की वो प्रचार और वो कर रहे हैं वो बहुत आपत्तिजनक है कि जिस तरह के वो एक बुलडोज़र लेके चलते हैं, एक तरह का एक जो वातावरण है, अमन चैन और शांति का एक वातावरण हमारे प्रदेश के अंदर, राजस्थान के अंदर बना हुआ है, उसको कहीं ना कहीं वो डिस्टर्ब करना चाहते हैं सिर्फ वोट की वजह से।
आखिरी सवाल, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण, हम चाहेंगे बड़े बेबाकी से आप उसका सवाल जवाब दें। आपने कहा कि सिंह द्वार है अलवर, इस बार ये माना जा रहा है कि सरकार भाजपा की आए या कांग्रेस की, दोनों ही केस में जो सिंहासन का ताज है वो अलवर से चढ़ेगा, कांग्रेस हो या फिर भारतीय जनता पार्टी।
मेरे ख्याल से देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि सरकार 100% कांग्रेस की आएगी, सरकार रिपीट होगी। जनता के दिल में खास तौर से जो गरीब लोग हैं, महिलाएं हैं, युवा हैं, उनके लिए जिस तरह की स्कीम लेके आई है सरकार, उनसे कोई ज़ीरो एंटी इनकम्बेंसी सरकार के खिलाफ है। बहुत सारे मैंने चुनाव पूर्व में देखे हैं, दो बार मैं यहाँ से विधायक भी रहा हूँ, सांसद भी रहा हूँ, लेकिन इस तरह का जो माहौल है ये पहली बार मैंने देखा है कि कोई भी इस सरकार के खिलाफ कोई भी एंटी इनकम्बेंसी नहीं है। जहाँ तक आप ताज की बात कर रहे हैं, ताज तो देखिए जो राजस्थान के जनता है, हमारे माननीय विधायक हैं, वो जिसके ऊपर ताज रखेंगे वही ताज माना जाएगा। तो इसकी कल्पना एक तरह से हम करें, इसकी एक, एक, एक इसको इसके बारे में चर्चा करें, वो मेरे ख्याल से उचित नहीं है।
विकल्प खुले मान सकते हैं। तो ये हमारे साथ थे Bhanwar Jitendra Singh जी, जिन्होंने लगातार लंबे समय ना सिर्फ अलवर में लेकिन राजस्थान में काम किया और अभी आलाकमान की कोर टीम के या किचन कैबिनेट के सदस्य माने जाते हैं। अलवर के हर फैसले या राजस्थान से जुड़े हर फैसले में उनका से होता है। ऐसे में राजस्थान में सरकार आएगी इस बात का वो दावा कर रहे हैं और ताज किसके सिर पर होगा उसका विकल्प खुला है, वो जनता और आलाकमान तय करेगी। कैमरा पर्सन नौशाद के साथ अदिति नागर, अलवर।